हेलो साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही। तो रख हौसला, वो मंजर भी आएगा और खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज का टॉपिक है वर्ग यानी स्क्वायर। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसकी वजह क्या है जानते हो? इसकी वजह ये है मेरे भाई कि अगर आपको स्क्वायर आता है ना तो आप अधिकांश क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है वो खुद से कर सकते हो, यानी एक प्रकार से आपको बेसिक आने लगा है। और ये स्क्वायर आने का मतलब ये नहीं कि तुम गुणा करके निकाल लो। स्क्वायर आने का ये मतलब है मेरे भाई कि आपको ना आपके दिमाग में एकदम बसा होना चाहिए। जैसे आपका नाम कोई पूछता है ना तो आप बता लेते हो मेरा नाम फलाने है, वैसे आपको ये संख्याएं आनी चाहिए। यहाँ पर देखो मैं इनको आपको एक बार में दिखा दिया, एक से लेके सौ तक का स्क्वायर दिख रहा है ना सभी को क्लियरली दिख रहा है। एक बार मैं बात करता हूं कि व्हाट इज स्क्वायर, ये स्क्वायर होते क्या है। जैसे कोई संख्या मैंने ले लिया, मान लीजिए मैंने ले लिया दो, अगर दो का मैंने दो बार गुणा किया तो मुझे मिलता है चार, ठीक है। इस चीज को मैं ऐसे भी लिख सकता था, दो का ये स्क्वायर बराबर फोर, ये बात एक ही हुई दोनों, ठीक है। जो यहाँ पर लिखा ऊपर और ये जो नीचे लिखा, ये दोनों खाने में लिखी हुई बातें एक ही चीज को दिखाती हैं, ठीक है। आगे देखना, जैसे मैंने लिखा मान लो कि तीन और गुणा तीन बराबर होता है नौ, इसी चीज को मैं लिख सकता हूँ नौ का स्क्वायर बराबर, सॉरी नौ का स्क्वायर नहीं, अरे यार तीन का स्क्वायर बराबर नौ, ठीक है। तो यहाँ हम ये कहेंगे कि तीन का स्क्वायर क्या है, नौ है, दो का स्क्वायर क्या है, चार है, ठीक है। इसी तरीके से अगर सात का स्क्वायर करें तो ये आता है उनचास, ये इसलिए आता है क्योंकि इसको सात का सात में गुणा होता है, इसी को बोलते हैं स्क्वायर। ये छोटी छोटी संख्याओं में तो हमें पता हो जाता है, लेकिन जो बड़की बड़की संख्याएं होती हैं, वीडियो को थोड़ा बहुत एचडी में करके देखना तो एकदम क्लियरली दिखेगा। ये संख्याओं में थोड़ा सा दिक्कत आती है। जैसे नीचे देखिए मैं जूम कर देता हूँ पूरा स्क्रीन पर, आप देखो थोड़ा ज्यादा बड़ा बड़ा दिख रहा होगा ना। एक बार मैं इसे देख लो, एक बार मैं फिर दिखा देता हूँ। देखो सत्तावन का स्क्वायर क्या है, बत्तीस उनचास है। सतहत्तर का स्क्वायर क्या है, उनचास उनसठ है। सत्तानवे का चौरानवे जीरो नौ है। ऐसे मामला फंस जाता है। जैसे मान लीजिए कहीं दिया उनतीस सोलह, उनतीस सोलह दिया है, इस पे लगा है क्या, वर्गमूल का चिन्ह ऐसे लगा है उनतीस सोलह। अब आप देख करके डर जाओगे, भाई साहब इतना बड़ा वर्गमूल निकालना, इसको काटेंगे पीटेंगे भाई क्या आएगा यार, दिमाग में बड़ा कचरा हो जाता है, है ना। लेकिन अगर आपको स्क्वायर याद है तो आप खट से लिख सकते हो कि इसका कुछ करना ही नहीं देता था, ये तो चौवन का क्या है, स्क्वायर है। समझ में आया ना? हाँ, जैसे अगर आपको कहीं यहाँ पर ऐसे मिल जाए एक सौ इक्कीस, तो एक सौ इक्कीस क्या है, ग्यारह का स्क्वायर है। बात समझ रहे हो ना? तो वैसे आपको स्क्वायर आना चाहिए, पता होना चाहिए। अगर पता है तो आपकी कैलकुलेशन इजी हो जाती है। बात समझ रहे हो ना? इसमें देखो चौवन का क्या है, उनतीस सोलह है ना, उनतीस सोलह मैंने लिखा था ना। अब इधर और भी चीज देखना, जैसे मान लीजिए कि पचहत्तर का क्या है, छप्पन पच्चीस, आप सतहत्तर का ले लो, उनतीस उनसठ उनतीस, क्या है, उनसठ उनतीस, सतहत्तर का, ठीक है। यहाँ पे देखना क्या है? उनसठ उनतीस। मेरे भाई अगर कहीं ऐसे लगा है वर्गमूल का चिन्ह तो आप आराम से कह सकते हो इसका आंसर सतहत्तर आएगा, बस सिर्फ इतना ही आएगा, बात खत्म। क्यों? क्योंकि इसका स्क्वायर आता है इतना। ये आपको याद रहना चाहिए। याद कैसे होगा उसके लिए मैं आपको जुगाड़ बताता हूँ। देखो रटना नहीं, कुछ भी रटना नहीं, याद करने से कोई चीज याद नहीं होता और भूलने से कोई चीज भूलता नहीं है। कितना बड़ा हमारी जिंदगी में बुरे वक्त आते हैं, बुरी घटनाएं हो जाती हैं, बहुत भूलना चाहते हैं, लाख भूलना चाहते हैं, कभी नहीं भूलता है। युवाओं का देखो कोई तोड़ के चली जाती है, कितना उसके गम में डूबे रहते हैं, भूलना चाहते हैं, नहीं भूलती है, नहीं भूलता है। तो कोई चीज भूलता नहीं कभी भूलने चाहने से, याद करने से याद होता नहीं। तो हम लोग ना याद करेंगे ना भूलेंगे, हम अपनी लाइफ एक सिस्टम से चलेंगे लेकर के, याद होने वाली चीज याद हो जाएगी, भूलने वाली भूल जाएगी। समझ रहे हो? देखो कैसे हमें इसको याद करना है। तो हम एक दिन में क्या करेंगे, ऐसे एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, सोलह, पाँच का स्क्वायर, पच्चीस, बस इतना ही एक दिन में याद करेंगे। बताओ किसको नहीं याद हो जाएगा? एक का एक, दो का दो, दो का दो नहीं, दो का चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस, खत्म। भाई साहब एक दिन में इतना कर लो, सुबह इतना कर लो, शाम को फिर छः से दस तक कर लो। एक दिन में दस तक हो गया, एक दिन में दस तक हो गया, दस दिन में सौ तक याद हो जाएगा। और तुम पिछले कहानी के दस दिन बर्बाद कर चुके हो आज तक, ये मत सोचना कि दस दिन में याद होगा, है बहुत टाइम लग जाएगा। तुमने तो दस साल बर्बाद कर दिया ना, अभी तक नहीं याद किया, तो दस दिन में कौन बड़ी बात है। एक दिन में कोई चीज़ करने की कोशिश मत करो, स्पेशली काम की चीज़ें ढंग वाली। हाँ, एक दिन में सिर्फ झोपड़ी बनती है, महल नहीं बनता है। महल बनने में वक्त लगता है, इसलिए कोई बड़ा काम में थोड़ा वक्त लगता है। तो ये तो मेरा आइडिया था, बाकी आपका जो विचार है, जो आइडिया है, आप लगाइए किसी भी तरीके से करके इसको याद करिए, ठीक है, जैसे भी करके, क्योंकि ये आपके काम की चीज़ें हैं, इनको नहीं याद करोगे भाई साहब तो आपके लिए ये दिक्कत करेंगी। हाँ, ये मैं यहाँ पे दिखा दिया हूँ, नहीं समझ में आएगा बताना, नीचे नंबर दिया गया है उस पर मैसेज करना, तो मैं इसका स्क्रीनशॉट आपको व्हाट्सएप पर भी भेज दूंगा। वैसे लेकिन व्हाट्सएप पर कोई मतलब नहीं होगा अगर आप पढ़ोगे नहीं तो, ठीक है भैया। हम्म, सभी लोग मेरी बात समझ गए हो ना? आगे बढ़ सकता हूँ ना मैं? चलो बढ़िया, सब मस्त जबरदस्त चल रहा है। आइए अब इसमें क्या आप कुछ सवाल करेंगे, बताइए। थर्टी एट का स्क्वायर क्या होगा, जवाब दीजिए, कमेंट हर कोई करेगा। थर्टी एट अगर आपको लगता है इसका आंसर है ये चौदह बीस तो आप लिखोगे कमेंट में वन सी। अगर आपको लगता है तेरह तैंतीस है तो आप लिखोगे वन बी वन ए, ऐसे बताओगे, ठीक है। आइए दूसरा बताइए, मैं बताऊंगा पहले का उत्तर बाद में। पैंसठ इकसठ कह रहा किसका वर्ग है, <clears throat> बताओ भाई। दूसरा, बहुत अच्छा, वेरी गुड। अगर आपको लगता है कि इसका आंसर है एट्टी वन या नाइन्टी वन, तो नाइन्टी वन में आप लिखोगे टू बी, एट्टी वन है तो लिखोगे टू सी। ऐसे ऐसे क्वेश्चन और ऑप्शन दोनों लिख करके आप कमेंट करो। पहले का मैं सही जवाब देता हूं तो मेरे प्यारे साथी, पहले का सही जवाब है ए। क्या है? वन ए, करेक्ट आंसर। दूसरे का जवाब बताऊंगा, उसके पहले मैं तीसरा सवाल दिखा दूं, जिससे आप लोग तब तक कमेंट तो कर लो। तीसरा बताओ, पहले इसको देख लो एक बार जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ूं, मैं कुछ नहीं कहूंगा इसके बारे में।
आइए, कह रहा कि नाइन फोर जीरो नाइन किसका वर्ग है, बताओ भैया। तीसरा बताओ किसका वर्ग है, नाइन्टी एट का है, नाइन्टी सेवन का है, नाइन्टी सिक्स का, one three A three B three C, क्या कर रहे हो? आइए मैं आपको बताता हूँ। दूसरा में है एट्टी वन, क्या है मेरे भाई एट्टी वन, टू का सी सही है, एट्टी वन का स्क्वायर होता है सिक्स फाइव सिक्स वन, ठीक है। अगला तीसरा नाइन फोर जीरो नाइन किसका वर्ग है, बता लोगे? अगला चार नंबर पे आ जाओ, सत्ताईस का स्क्वायर क्या है, जवाब दीजिए, क्या होगा मेरे भाई बताओ। हम्म वेरी गुड, सत्ताईस का स्क्वायर क्या है मेरे भाई, सात सौ उनतीस होता है बाबू, क्या होता है सात सौ उनतीस। सो यू कैन से फोर का डी, कौन सा, फोर का डी। अगर मैं थ्री का बात करूं तो थ्री में हो जाएगा नाइन्टी सेवन, क्या हो जाएगा थ्री का बी, नाइन्टी सेवन का स्क्वायर होता है nine four zero nine. Five number में आ जाओ, चटकारेदार बिल्कुल लाइट है चमक वाली। कह रहा कि टू वन वन सिक्स किसका वर्ग है, what is the number of, खोजो भैया कौन सा। बहुत अच्छा, जिनको लग रहा है कि इसका जवाब होगा ना फोर्टी सिक्स, वो कमेंट में लिखेंगे फाइव डी, जिनको लग रहा है इसका जवाब फोर्टी एट है वो लिखेंगे फाइव सी। इसी तरीके से क्वेश्चन और आंसर के साथ बताओगे। छठा नंबर बताओ, सेवेंटी वन का स्क्वायर बताओ भाई। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलिए अब फाइव का मैं बता देता हूँ। फाइव में क्या है भाई साहब, ये छियालीस का है, किसका है, छियालीस का। इसका जवाब है फाइव का डी, फाइव का डी करेक्ट आंसर है। फोर्टी सिक्स का स्क्वायर होता है टू वन वन सिक्स। सिक्स में कह रहा है सेवेंटी वन का स्क्वायर क्या होता है, फाइव जीरो फोर वन होता है, ठीक है। तो क्या होता है, सिक्स में डी होता है। डन। सेवन में आ जाओ, सेवन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि थ्री सिक्स वन किसका वर्ग है। बहुत आसान है, बचपन से ही पढ़े हो तुम, बुढ़ा गए हो अब तक पढ़ते पढ़ते, बताओ कर लोगे? जल्दी करो, देखो देर ना मत लगाओ, कमेंट करो ईमानदारी से, देखो काम चोरी नहीं करना, अगर नहीं कमेंट करोगे तो जान लो कभी सीख ना पाओगे जिंदगी में। थर्टी सेवन का स्क्वायर बताओ, बताओ भाई। अगर तुम्हें लगता है तेरह सौ अड़तालीस है तो कमेंट में लिखोगे आठ डी, अगर लगता है कि तेरह सौ इकहत्तर है तो लिखोगे आठ ए, अगर लगता है तेरह सौ अड़सठ है तो लिखोगे आठ बी। जल्दी करो फटाफट लिखो, हो गया, आगे बढ़ू, आओ चलो। तेरह सौ उनहत्तर है, क्या तेरह सौ उनहत्तर सी, यानी क्या है आठ में सी, आठ का सी सही जवाब है। सेवन में क्या है उन्नीस, उन्नीस का स्क्वायर थ्री सिक्स वन होता है, सो सेवन का ए आंसर सही है, ठीक है बच्चा। नाइन नंबर बताओ, नाइन नंबर कह रहा है कि सिक्स एट एट वन किसका वर्ग है, जल्दी पकड़ो।
सिक्स एट एट नाइन किसका वर्ग है? अगर आपको लगता है एट्टी सिक्स का है तो आप कमेंट में लिखोगे नाइन सी, अगर आपको लगता है एट्टी टू का है तो कमेंट में लिखोगे एट डी, एट्टी सेवन अगर है तो लिखोगे नाइन बी, सॉरी सब में नाइन लिखोगे, यहाँ कहीं एट नहीं लिखोगे। हाँ बहुत अच्छा, नाइन का जवाब आप दे चुके हो तो मैं टेन में आगे बढ़ूं। कह रहा निम्न में कौन सही है? ये बड़ा खिचड़ी वाला सवाल है गुरु। कह रहा बारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है, बीस का तीन सौ होता है, सतहत्तर का पाँच नौ दो नौ होता है, या सत्ताईस का सात पाँच चार एक जो भी होता है। आओ बताता हूँ, देखो इसके लिए आपको आना चाहिए, नहीं आता तो कभी नहीं कर पाओगे। और बारह का स्क्वायर होता है मेरे भाई वन फोर फोर होता है, बीस का स्क्वायर होता है चार सौ, सत्ताईस का स्क्वायर होता है सात सौ उनतीस। यही एक ऐसा आंसर है जो सही है, बाकी सब गलत है। ठीक है, इसका सही जवाब मैंने यहाँ लिख दिया है। तो ये वीडियो के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट में मुझे जरूर बताना। और सीरियसली अगर सीखना चाहते हो मेरे भाई तो क्लास को पूरा अंत तक देखिए, और ये चीज़ आप बहुत ही कंसीडर करिएगा ध्यान से, जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है इसको बैच को एनरोल कर लीजिए, जिससे आप ईमानदारी से प्यार से घर बैठे सीख पाएँ। क्योंकि यहाँ पर मैं आपको सिखाता हूँ बिल्कुल जीरो से, और ये पर्सनली क्लास देता हूँ, ठीक है, ये स्पेशल क्लास है। बाकी यूट्यूब में तो आप डेली पढ़ेंगे तो हम आपको पढ़ाते हैं, लेकिन इसमें मैं आपको पर्सनली ट्यूशन देता हूँ, ढंग से सिखाता हूँ, ठीक है, सिखाने की पूरी गारंटी होती है। बाकी इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, एक और भी स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा देता हूँ, इसी में लगे हाथ। आ, ये भी देख लो मेरे यार, आ, उसमें हो सकता है कम आ रहा हो तो ये भी है एक, देखो इसमें थोड़ा ज़्यादा बड़ा आ रहा है क्या, कहीं से करके भी याद कर लो बस इसे, ठीक है। कमेंट करना जो भी आपके विचार हैं और उत्तर जरूर देना, और ये भी बताना इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो आप। धन्यवाद।